नमस्कार भाइयों, वेलकम आप सभी का। तो दोस्तों अब हम कवर करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच जो सीरीज स्टार्ट होने वाली है, जिसका पहला मैच 4 सितंबर को शाम 7 बजे खेला जाएगा। उस मैच को दोस्तों हम कवर करने वाले हैं। अभी तक कोई काफी अच्छे मैचेस नहीं थे, लेकिन अब पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेला जाएगा, तो काफी अच्छी ये सीरीज होने वाली है। और इस सीरीज में ग्रैंड लीग विन करने के ज्यादातर चांसेस है और साथ के साथ हम स्मॉल लीग में अल्ट्रा सेवन क्लिक करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इस मैच के लिए मैंने काफी तैयारियां की हैं, काफी रिकॉर्ड्स निकाले हैं, हर खिलाड़ी की बारीक से जांच की है कि किस खिलाड़ी को हम ले सकते हैं, कौन से ऐसे ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हैं जिनको हम अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों एक तरफ स्ट्रॉन्ग टीम है ऑस्ट्रेलिया और एक तरफ स्कॉटलैंड है जो वीक टीम है। आपको पता ही है मैच ऑस्ट्रेलिया विन करने वाली है, लेकिन स्कॉटलैंड के कौन से खिलाड़ी हम लेकर चल सकते हैं, स्कॉटलैंड की तरफ से कौन से ऐसे खिलाड़ी है जिनका लो सिलेक्शन है जो ग्रैंड लीग में हमको फर्स्ट रैंक दिलवा सकते हैं या एक अच्छी रैंक तक पहुंचा सकते हैं। वहीं पर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आपको पता ही है काफी खिलाड़ी हमको ऑस्ट्रेलिया की तरफ से लेकर चले हैं। कोई ऑस्ट्रेलिया की तरफ से 7 खिलाड़ी लेगा, कोई ऑस्ट्रेलिया की तरफ से 8 खिलाड़ी लेगा। हम ऑस्ट्रेलिया के कितने खिलाड़ी लेकर चलने वाले हैं और ऑस्ट्रेलिया के कौन से खिलाड़ी लेकर चलने वाले हैं, किस खिलाड़ी को हम ड्रॉप करने वाले हैं। हम मिचेल मार्श को टीम में रखेंगे, हम जोश इंग्लिश को टीम में रखें या ना रखें, हम जैक फ्रेजर्स को टीम में रखें या हम ट्रेविस हेड को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि ट्रेविस हेड सबसे ज्यादा सिलेक्शन ट्रेविस हेड का है और सबसे ज्यादा कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्रेविस हेड को बनाया जा रहा है। अगर ट्रेविस हेड फ्लॉप हो गया तो आप जानते हो ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक आ सकती है। अगर आपकी टीम में नहीं है, आपने कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं किया है। वहीं पर और ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर में मार्कस स्टोइनिस को टीम में लेकर चले या हम क्रिस ग्रीन को टीम में लेकर चले, क्योंकि इन दोनों खिलाड़ियों का सिलेक्शन काफी ज्यादा है, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि दोनों खिलाड़ियों को हम एक साथ अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। वहीं पर बात करें ना दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी दो ऐसे ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हैं जिनका काफी कम सिलेक्शन है। कौन से वो दो ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हैं जो मैच का रुख बदल सकते हैं, जो हमको ग्रैंड लीग में टॉप रैंक दिलवा सकते हैं। वहीं पर स्कॉटलैंड की बात करें ना, स्कॉटलैंड की तरफ से भी कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका काफी लो सिलेक्शन है और वो कंफर्म इस मैच में चलने वाले हैं। तो वो कौन से दो स्कॉटलैंड की तरफ से ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों हम वीडियो में बात करेंगे Pitch Report कैसी है, इस पिच पर कितना स्कोर्स बनता है, हम अपनी जो टीम बनाने वाले हैं वो बैट्समैन के फेवर में बनाएं या हम बॉलर्स के फेवर में टीम बनाएं। अगर स्कोर्स बनता है 200 के आसपास तब हम बैट्समैन को ज्यादा लेकर चल सकते हैं, बैट्समैन में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। अगर पिच रहती है स्लो और पिच पर स्कोर्स बनता है 140-50, उस बात को ध्यान में रखते हुए हम बॉलर्स को अपनी टीम में रखेंगे ज्यादातर और बॉलर्स को ही हम कैप्टन वाइस कैप्टन बनाकर चलने वाले हैं।
उसके बाद Playing XI देखेंगे, दोनों टीमों की क्या Playing XI रहने वाली है, कौन खिलाड़ी किस नंबर पर बैटिंग कर रहा है, कौन सा बॉलर किस नंबर पर बॉलिंग कर रहा है, कौन पावर प्ले में बॉलिंग कर रहा है, कौन डेथ में बॉलिंग कर रहा है, कौन सा बॉलर्स ऐसा जिसका लो सिलेक्शन है जिसको हम अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। Pitch reports, head to head records, venue records, सारी बातें दोस्तों वीडियो में करने वाले हैं। और ग्रैंड लीग की टीम में मैं चार ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी को अपनी टीम में रखकर चलने वाला हूं। वहीं पर बात करें स्मॉल लीग की टीम में या मिनी ग्रैंड लीग की टीम में मैं दो ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी यानी कि जिनका लो सिलेक्शन है उनको अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं। वहीं पर captain vice captain, safe captain vice captain कौन होने वाला है, यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होने वाला है, हमारी टीम का कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है, ये सारी बातें दोस्तों वीडियो में करने वाले हैं। और हम अपनी एक अच्छी टीम बनाने वाले हैं, ग्रैंड लीग की भी और स्मॉल लीग की। उसके साथ साथ पच्चीस हजार रुपए का गिव आपके लिए रहने वाला है, उसके लिए आपसे एक सवाल पूछा जाएगा, आपका आंसर ठीक होता तो आपको गिव मिलने वाला है। वहीं पर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि भाइयों आप लोग वीडियो को लाइक करते हो तो हम सारे मैच कवर करने की कोशिश करते हैं। आप लोगों का प्यार मिलता है, आप लोगों का समर्थन मिलता है, क्योंकि मैं तो इस इन मैचों में ग्रैंड लीग भी खेलने वाला हूं और स्मॉल लीग में भी अच्छा इन्वेस्टमेंट करने वाला हूं। तो मेरे साथ आप भी अपना प्रेडिक्शन कर लीजिएगा और एक अच्छी टीम बना लीजिएगा। और जो लोग हमारे साथ टेलीग्राम पर लगातार जुड़े हुए हैं, जो रेगुलर टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं, उनको पता है स्मॉल लीग में हम वन साइड विनिंग कर रहे हैं, चाहे टेस्ट मैचेज हो चाहे सीपीएल मैचेज हो, यानी कि कुछ ऐसे मैचेज हैं जिनको मैं कवर भी नहीं कर रहा हूं। अगर हमको लगता है कि ये मैच हमको प्रॉफिट दे सकता है, इस मैच में ग्रैंड लीग की टीम बनाई जा सकती है, इस मैच में हम स्मॉल लीग में क्लीन स्वीप कर सकते हैं, मैं उन्हीं मैचों पर ज्यादा फोकस करता हूं, नहीं तो मैं बाकी मैचों को इग्नोर कर देता हूं। लेकिन ये काफी अच्छी सीरीज स्टार्ट हो चुके हैं, तो इन मैचों में हम विनिंग करने की कोशिश जरूर करने वाले हैं। और टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि जो भी फाइनल अपडेट होने वाली है वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यूनिक टीम यूनिक प्रेडिक्शन के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं मैच की। मैच खेला जाएगा चार सितंबर को शाम सात बजे। कहां पर दोस्तों ये मैच खेला जाएगा? Grange cricket club ground Edinburgh में दोस्तों ये मैच खेला जाएगा। तो एडिनबर्ग की पिच रिपोर्ट्स की बात कर लेते हैं। एडिनबर्ग की पिच रिपोर्ट्स की बात करें तो सबसे ज्यादा यहां पर बैटिंग करना आसान है, बल्लेबाजों के लिए अनुकूल पिच रहती है, पाटा विकेट्स रहती है, जिसके कारण बल्लेबाज यहां पर ज्यादा स्कोर्स करते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में पाटा विकेट रहने के कारण, स्पॉट पिच रहने के कारण पेसर्स को यहां पर स्टार्टिंग के ओवर में विकेट्स मिल जाते हैं। थोड़ा यानी कि मान सकते हैं आप पहले पावर प्ले में थोड़ा यहां पर बैटिंग करना आसान तो है, लेकिन बहुत ज्यादा आसान नहीं रहने वाला, क्योंकि फिर थोड़ी पिच पर थोड़ा ज्यादातर गेंदें डलेंगी तो पिच थोड़ी स्लो होगी, जिसके कारण फिर बल्लेबाज ही इस गेम में रहने वाले हैं। यानी कि पेसर्स को स्टार्टिंग के ओवर में मूवमेंट मिलता है, यहां पर स्विंग मिलती है, जिसके कारण स्टार्टिंग के ओवर में पेसर्स विकेट्स निकाले जाते हैं। उसके बाद पूरे गेम में यहां पर बल्लेबाज ही रन बनाते हैं, अच्छा खासा स्कोर्स बनता है। सेकंड इनिंग्स में स्पिनर्स को यहां पर विकेट्स मिल जाती है, क्योंकि उस टाइम तक पिच काफी स्लो हो जाती है, यानी कि सेकंड इनिंग्स में स्पिनर्स को विकेट्स मिलने के ज्यादातर चांसेस है। सबसे जो ज्यादा एडवांटेज रहने वाला बैट्समैन को, उसके बाद पेसर्स को, फिर स्पिनर्स को। अब दोस्तों बात करें ना इस पिच के रिकॉर्ड्स की, इस पिच पर आप देख सकते हो अब तक 15 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से फर्स्ट टाइम बैटिंग करने वाली टीम यहां पर ज्यादा मैच विन करती है। 15 मैचों में से 11 मैचों में फर्स्ट टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने विन किया है और 4 मैचों में सेकंड टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने विन किया। अब स्ट्रॉन्ग टीम वीक टीम का मैच है तो यहां पर स्ट्रॉन्ग टीम ही मैच विन करने वाली है। अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग करे या ऑस्ट्रेलिया सेकंड बैटिंग करे, मैच ऑस्ट्रेलिया ही विन करने वाली है। तो स्कॉटलैंड के कम चांसेस है, इस बात को थोड़ा इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन यह बात आपको जरूर ध्यान में रखनी है, जो टीम फर्स्ट बैटिंग करेगी यानी कि आप उसका एक खिलाड़ी ज्यादा लेकर चल सकते हो। हम यानी कि हम जहां पर मानकर चल सकते हैं, हम स्कॉटलैंड के 4 खिलाड़ी लेने वाले हैं। अगर स्कॉटलैंड फर्स्ट बैटिंग करती है तब हम स्कॉटलैंड के 5 खिलाड़ी लेने वाले हैं। अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें, ऑस्ट्रेलिया के 6 खिलाड़ी ले रहे हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है, उस सिचुएशन में हम ऑस्ट्रेलिया के 7 खिलाड़ी लेकर चले हैं। खिलाड़ी तो ऑस्ट्रेलिया के ही ज्यादा लेकर चले हैं, लेकिन फर्स्ट और बैटिंग का आपको यह ध्यान में जरूर रखना है। वहीं पर दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न की बात करें 15 मैचों की, तो 150 से नीचे 4 बार स्कोर्स बन चुका है, 150 से 170 के बीच 4 बार स्कोर्स बन चुका है और 170 से 190 के बीच एक बार स्कोर्स बन चुका है और 190 से ऊपर इस पिच पर सबसे ज्यादा स्कोर्स बन चुका है, 6 बार स्कोर्स बन चुका है। वहीं पर एवरेज स्कोर्स की बात करें 170 से 180 के बीच एवरेज स्कोर्स है। हाई स्कोर्स की बात करें तो दो सौ चौवन रन यहां पर हाई स्कोर्स भी बन चुका है, जो कि न्यूजीलैंड ने बना था। वहीं पर लो स्कोर्स की बात करें तो 82 रन यहां पर लो स्कोर्स भी बन चुका है, यानी कि बैटिंग के लिए काफी अच्छी विकेट्स है। जो लास्ट मैच इस पिच पर खेले गए थे उनमें कितना स्कोर्स बना था? लास्ट मैच दोस्तों स्कॉटलैंड वर्सेस आयरलैंड का मैच हुआ था, दोनों ही वीक टीमें थी। आप देख सकते हो स्कॉटलैंड ने फर्स्ट टाइम बैटिंग करते वक्त 213 रन बना दिए थे, 200 प्लस का आंकड़ा चेंज कर दिया था और 6 विकेट्स गिरी थी। आयरलैंड भी कहीं ना कहीं 205 रन बना गया था और 9 विकेट्स आयरलैंड की गिरी थी। पेसर्स को आप देख सकते हो ज्यादा ही विकेट्स मिली थी, 9 विकेट, और स्पिनर्स को 5 विकेट्स। उससे पहले एक और मैच खेला गया, काफी वीक टीम को का मैच था, 141 का स्कोर्स बना, 10 विकेट्स गिरे। आईटीए एक रन बनाकर चेजिंग कर गया, 6 विकेट्स। पेसर्स को यहां पर भी ज्यादा विकेट्स मिली 11 और स्पिनर्स को 4 विकेट्स। स्कॉटलैंड का मैच हुआ एक रन 7 रन, डेनमार्क का हुआ 126 रन 7 रन, पेसर्स को 6 और स्पिनर्स को इस मैच में ज्यादा विकेट्स मिली। वहीं पर एक और मैच हुआ 190 का स्कोर्स बना, एक सौ उनतालीस का स्कोर्स बना। यानी कि अगर इंटरनेशनल मैच होता है आज के मैच में, अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग करता है तो ऑस्ट्रेलिया इस पिच पर 200 प्लस का स्कोर्स करने वाला है आज के मैच में। यह बात आपको जरूर ध्यान में रखनी है। वहीं पर अगर स्कॉटलैंड फर्स्ट बैटिंग करता है स्कॉटलैंड भी 170 के आसपास स्कोर करेगा, चाहे स्कॉटलैंड वीक टीम हो, क्योंकि इस पिच पर बल्लेबाजों को ज्यादा मदद मिलती है। वहीं पर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया अगर 200 प्लस का स्कोर करेगा तो विकेट्स तो ऑस्ट्रेलिया के भी गिरेंगे, तो हम मान सकते हैं 5 से 6 विकेट ऑस्ट्रेलिया की गिरने वाली है। वहीं पर स्कॉटलैंड हो सकता ऑल आउट भी हो जाए। तो ये बातों को ध्यान में रखते हुए हमें अपनी टीम बनानी है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारी टीम का स्ट्रक्चर क्या रहने वाला, पिच के रिकॉर्डिंग दोनों टीमों में जो Playing XI है उसके अकॉर्डिंग हमारी टीम का स्ट्रक्चर क्या रहेगा। देखो दोस्तों विकेट कीपर में 3 ऑप्शन है। अगर आप जोश इंग्लिश को टीम में ट्राई करो, क्योंकि दूसरा जो विकेट कीपर है काफी हाई सिलेक्शन है, मन से और अच्छी फॉर्म में भी है, उसको लेकर चल सकते हैं। अगर आप चाहो तो 2 विकेट कीपर को भी ले सकते हो और चाहो तो 1 विकेट कीपर को भी लेकर चल सकते हो। बैट्समैन की बात करें, 4 बैट्समैन ज्यादा अच्छे होने वाले हैं, 3 से 4 बैट्समैन तो लेकर चलना ही चला। वहीं पर ऑलराउंडर में 3 ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका सबसे ज्यादा सिलेक्शन है, Marcus Stoinis, Cameron Green, Leask. लेकिन इन 3 में से ना हम किसी एक खिलाड़ी को लेकर चलेंगे, क्योंकि बड़े खिलाड़ी को भी ड्रॉप करना होगा, क्योंकि उनकी जगह पर हम एक एक्स्ट्रा बॉलर्स ले सकते हैं, क्योंकि ऑलराउंडर में सिलेक्शन ज्यादा है और बॉलर्स में कुछ खिलाड़ियों का सिलेक्शन काफी कम है, तो हम 3 से 4 बॉलर्स अपनी टीम में रखकर चल सकते हैं। ऑलराउंडर आज के मैच में मैं कम लेने वाला हूं, क्योंकि ऑलराउंडर में सभी लोग ऑलराउंडर को अपनी टीम में रखने वाले हैं। कोई भी ग्रीन को ड्रॉप नहीं कर रहा, कोई भी स्टोनिक्स को ड्रॉप नहीं कर रहा, कोई भी लिस्क को ड्रॉप नहीं करने वाला, लेकिन हम ऑलराउंडर में ही आज रिस्क लेने वाले हैं। अब बात करते हैं दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की। आपको पता ही है ऑस्ट्रेलिया स्ट्रॉन्ग टीम है, एक मैच दोनों के बीच खेला जा चुका है, ऑस्ट्रेलिया ने ही वो मैच विन किया, ऑस्ट्रेलिया ही ये मैच विन करने वाला 99% चांसेस है। अगर 1% अगर लक साथ नहीं करता या कुछ हो जाता है कि अनिश्चितता हो जाती है, क्योंकि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, उस सिचुएशन में स्कॉटलैंड भले ही जीत जाए, नहीं तो ऑस्ट्रेलिया ही इस मैच को विन करने वाला। तो ऑस्ट्रेलिया के हम कितने खिलाड़ी लेकर चले, ज्यादा अच्छा रहेगा अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग करती है तो ऑस्ट्रेलिया के हम 7 खिलाड़ी लेकर चल सकते हैं। अगर स्कॉटलैंड फर्स्ट बैटिंग करती है उस सिचुएशन में स्कॉटलैंड के हम 5 खिलाड़ी ले सकते हैं, नहीं तो 4 खिलाड़ी स्कॉटलैंड के ही ज्यादा अच्छे रहने वाले हैं। ज्यादातर जो टीमें बनेंगी वो ये बनेंगी, कोई 2 खिलाड़ी लेगा स्कॉटलैंड के, 9 खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया के लेगा, कोई 3 खिलाड़ी लेगा, लेकिन सबसे ज्यादा जो अच्छा कॉम्बिनेशन रहने वाला वो रहने वाला 4 खिलाड़ी स्कॉटलैंड के और 7 खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया के। आप चाहो तो एक खिलाड़ी अगर स्कॉटलैंड फर्स्ट बैटिंग करता तब आप 5 खिलाड़ी या मैं 5 खिलाड़ी स्कॉटलैंड के अपनी टीम में रखकर चल सकता हूं। अब बात करते हैं दोस्तों स्कॉटलैंड की क्या Playing XI रहने वाली है। जॉर्ज मनसे और माइकल जोन्स आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। Brandon McMullen, Richie Berrington, Matthew Cross हो गए, Mitchell Leask, Chris Greaves, Mark Watt, Bradley Currie, Brandon Veal और सफियान शरीफ, ये इनकी Playing XI होने वाली है। अब एक दो चेंजेस यहां से हो सकता है Playing XI में। एक तो दोस्तों ग्रीव्स की जगह पर टीम हो सकता है एक दो जो इनके टैलेंटेड खिलाड़ी है, नए खिलाड़ी है, उनको मौका दे सकती है, या फिर क्रिस ग्रीव्स की जगह पर सोल को खिलाया जा सकता है। क्रिस सोल काफी अच्छे खिलाड़ी है, या ब्रेंडन व्हील की जगह पर क्रिस सोल आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। एक यही चेंजेस होने वाला, बाकी सेम Playing XI रहने वाली है। अब यहां से बात करें दोस्तों इनके जो बॉलिंग ऑप्शन है, ये छह और ब्रैंडन मैकुमलेन भी बॉलिंग ऑप्शन में, क्योंकि इस पिच पर पेसर्स को ज्यादा विकेट्स मिलती है और मैकुमलेन right hander faster medium bowlers हैं, तो ये आपको बॉलिंग करते हुए दिखाई दे सकते हैं। एक दो ओवर इनसे आप देख, देख सकते हैं, नहीं तो ये इनके मेन बॉलर्स है, जिसमें से लिस्क लगभग चार ओवर कंफर्म करते हैं। वहीं पर ग्रीव्स के कम चांसेस हैं, एक ओवर करे तो करे, नहीं तो नहीं भी करने वाले हैं। मार्क वाट चार ओवर कंफर्म करेंगे, क्यूरी को भी चार ओवर करना चाहिए, ब्रेंडन व्हील तीन ओवर के आसपास कर सकते हैं, दो ओवर कर सकते हैं, साफियान शरीफ भी तीन ओवर के आसपास बॉलिंग कर सकते हैं। ये इनके बॉलिंग ऑप्शन में है। अगर टीम को जरूरत पड़ती है तो मैकुमलेन से भी बॉलिंग करवाई जा सकती है। अब पावर प्ले की बात करें, पावर प्ले में इनकी तरफ से व्हील और करी करते हुए दिखाई देंगे। डेथ की बात करें, डेथ में करी कंफर्म है, इनके साथ लिस्क आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखाई दे सकते हैं। ये हो गया दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर, बॉलिंग की हमने कर ली बात। अब देख लेते हैं रिकॉर्ड्स, किस खिलाड़ी की रिसेंट फॉर्म कैसे है, किसको हम लेकर चल सकते हैं। जॉर्ज मनसे काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, विकेट कीपर में सबसे अच्छे ऑप्शन है, इनको आप आसानी से अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दो मैचों में बावन रन भी बनाए हैं। हेड टू हेड की बात करें तो 35 रन इन्होंने हेड टू हेड बनाए हैं ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, 35 रन की इनिंग्स खेली है। वेन्यू पर भी 30 का एवरेज है और 2023 में 41 का एवरेज है, जो कि काफी अच्छा है। सिलेक्शन इक्यासी परसेंट है, विकेट कीपर में अच्छे ऑप्शन रहने वाले, इनको हम अपनी टीम में ले सकते हैं। माइकल जोन्स हैं तो काफी अच्छे बैट्समैन, सिलेक्शन कम है। अगर आप रिस्क किस तरह का ले रहे हो, ग्रैंड लीग की बात करें, देखो ज्यादातर तो आप मनसे को लेकर चले, लेकिन आप फिर भी थोड़ा अनएक्सेप्टेड रिस्क लेना चाहते हो तब आप मनसे को ड्रॉप करके जोन्स को ट्राई कर सकते हो। नहीं तो ज्यादा अच्छे की बात करें तो जॉर्ज मनसे काफी अच्छी फॉर्म में है, तो यही ज्यादा अच्छे रहने वाले। अगर एक दो टीम में आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप मनसे की जगह पर जोन्स को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो जोन्स को आप ड्रॉप करके चल सकते हो। हेड टू हेड खराब है, पच्चीस का एवरेज है, ज्यादा अच्छे खिलाड़ी नहीं है, तो यहां से मन से काफी अच्छे पिक रहने वाले हैं। फिर बात करते हैं दोस्तों मैकुमलेन, इनका भी सिलेक्शन काफी कम है। इनके सिलेक्शन की बात करें तो इनका 18% सिलेक्शन है और बैरिंगटन का 35% सिलेक्शन है। तो यहां से मैकुमलेन की बात करें ना, काफी अच्छे और टैलेंटेड बैट्समैन है। मैंने पीछे भी आपको बताया था कि मैकुमलेन काफी अच्छे बल्लेबाज है, बॉलिंग मिलती है तो वहां से ये विकेट्स भी निकाल सकते हैं। राइट आर्म फास्ट मीडियम गेंदबाज भी है और राइट हैंड बैट्समैन भी है। रिसेंट फॉर्म ज्यादा अच्छी आपकी इनको नहीं मिलेगी क्योंकि ये ओडीआई के तो जबरदस्त है। ओडीआई में तो एक कैप्टन वाइस कैप्टन के कंटेंडर रहते हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में भी ये बड़ा स्कोर कर सकते हैं। इसीलिए ये पहले ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी मेरे आज के मैच में होने वाले हैं, जिनको मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। लो सिलेक्शन है, इस खिलाड़ी पर मैं रिस्क लेने वाला हूं। बैटिंग ऑर्डर भी ज्यादा नीचे नहीं है, तीन नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है या फिर इनसे ऊपर बैरिंगटन भी आ सकते हैं, यानी कि टॉप ऑर्डर्स में बैटिंग रहने वाली है। बॉलिंग मिलती है तो काफी गजब का रहने वाला है, अच्छे पिक हो सकते हैं, रिस्क लिया जा सकता है, ट्रंप कार्ड खिलाड़ी है। बैरिंगटन बैट्समैन में अच्छे फॉर्म में है और हालिया दिनों में परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी है। 24 रन, 89, 38, 52, 17 रन, काफी अच्छी फॉर्म में है। हेड टू हेड 42 का एवरेज है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, ये भी काफी अच्छा खेलते हैं। वेन्यू पर 41 का एवरेज है और 2023-24 की बात करें ना, सबसे ज्यादा स्कोर्स किया इन्होंने अगर बात करें तो स्कॉटलैंड की तरफ से। काफी अच्छे बैट्समैन रहने वाले हैं, बैरिंगटन को हम आसानी से अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हैं। फिर बात करते हैं दोस्तों, क्रॉस ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे, विकेट कीपर में मन से ज्यादा अच्छे ऑप्शन है या जोश इंग्लिश ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ज्यादा अच्छे ऑप्शन है, तो हम क्रॉस को ड्रॉप करने वाले हैं। फिर बात करते हैं लिस्क। लिस्क काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, 4 ओवर गेंदबाजी करेंगे और पेसर्स हैं तो विकेट्स मिलने के, यानी कि स्पिनर्स हैं तो विकेट्स मिलने के कम चांसेस रहने वाले हैं, इसी कारण मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूं। अगर फास्टर होते तो मैं लेकर चल सकता था, लेकिन सेकंड टाइम अगर बॉलिंग करती है टीम और फर्स्ट टाइम बैटिंग आती है तब मैं मिचेल लिस्क को जरूर लेकर चलने वाला हूं, नहीं तो फिलहाल आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो। इस खिलाड़ी को ड्रॉप करना थोड़ा बड़ा रिस्क होने वाला, लेकिन अच्छा खिलाड़ी है, कोई कमी नहीं है, बॉलिंग भी अच्छी कर रहा है, लेकिन मैं इनकी जगह पर एक पेसर्स को रखना चाहूंगा। तो फिलहाल मैं लिस्ट को ड्रॉप कर रहा हूं, लेकिन आप टीम में ट्राई कर सकते हो और स्मॉल लीग की टीम में आप इनको लेकर चल सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम में भी अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन रिस्क रहेगा कि इनकी जगह पर मैं एक पेसर्स को अपनी टीम में रखना चाहूंगा। खिलाड़ी काफी अच्छे, आप रख सकते हो। ग्रीव्स काफी अच्छे खिलाड़ी है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर काफी नीचे है, हालांकि बैटिंग आने वाली है, प्लस बॉलिंग कम चांसेस है, रिसेंट फॉर्म भी ज्यादा अच्छी नहीं है, तो फिलहाल मैं ड्रॉप करूंगा। इनकी जगह पर क्रिस सोल भी खेल सकते हैं। फिर बात करते हैं Mark Watt, wicket taking nature के गेंदबाज, 2 विकेट्स 1 विकेट्स, बैटिंग आती है तो वहां से भी रन बनाते हैं, इक्यावन परसेंट सिलेक्शन है। फिलहाल टीम में जगह इनकी भी नहीं बन पाई है। हालांकि ये बात करें तो स्कॉटलैंड की तरफ से हालिया दिनों में सबसे अच्छे बॉलर्स है, सबसे ज्यादा विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, आप देख सकते हो, लेकिन फिलहाल मैं इनको भी टीम से ड्रॉप कर रहा हूं। सेकंड टाइम बॉलिंग में आप इनको चाहो तो ले सकते हो, नहीं तो इनको ड्रॉप करके चल सकते हो। फिर बात करते हैं करी दोस्तों, करी काफी अच्छे बॉलर्स हैं और इनका सिलेक्शन 12% है, इसीलिए मैं बैडली करी को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूं लिस्ट की जगह पर, या आप बात कर सकते हो मार्क वाट की जगह पर, क्योंकि ज्यादातर खिलाड़ी तो ऑस्ट्रेलिया के लेने हैं, अब यहां से ज्यादा खिलाड़ी नहीं सक, ले सकते। मनसे को ले लिया, बैरिंगटन को ले लिया, ब्रैंडन मैकुमलेन को एज ए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी ले लिया, तो चौथा खिलाड़ी जो हो सकता है वो करी हो सकता है, क्योंकि इसका सिलेक्शन भी काफी कम है और इनको विकेट्स मिलने के भी ज्यादातर चांसेस हैं, तो इसलिए मैं करी को लूंगा। आप चाहो तो लिस्ट को ले सकते हो, आप चाहो तो वाट को ट्राई कर सकते हो। व्हील ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे, अगर व्हील की जगह पर सोल खेलते हैं क्रिस सोल, उनको मैं डेफिनेटली अपनी टीम में लूंगा, क्योंकि वो विकेट टेकिंग नेचर का गेंदबाज है और वो विकेट्स निकालने वाला। फिर बात करें सफियान शरीफ, ये भी ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे तो मैं ड्रॉप करके चलूंगा। फिर बात करते हैं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की Playing XI की, जे फ्रेजर्स, मैकगर्क और ट्रेविस हेड ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। Mitchell Marsh, Josh Inglis, Marcus Stoinis, Cameron Green, Tim David, Sean Abbott की जगह पर आपको यहां पर बार्लेट खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। फिर बात करें जंपा, रिले मेरेडिथ और नाथन एलाइस, ये ऑस्ट्रेलिया की Playing XI होने वाली है जो उन्होंने बताया जा रहा है। अब बात करते हैं यहां से हम किस खिलाड़ी को लेकर चल सकते हैं और कौन कितने बॉलिंग ऑप्शन में है। तो बॉलिंग की बात करें, ये चारों इनके मेन बॉलर्स रहने वाले हैं जो लगभग चार चार ओवर बॉलिंग करने वाले हैं। पांचवें बॉलिंग ऑप्शन में इनके पास टोनिक्स है और कैमरोन ग्रीन है। टीम को जरूरत पड़ती है तो मिचेल मार्श भी बॉलिंग करते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन हालिया दिनों में मार्श बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, तो हम मान सकते हैं यही इनके छह मेन बॉलर्स होने वाले, जिसमें से मार्कस स्टोइनिस को तीन ओवर करना चाहिए और कैमरून ग्रीन को दो ओवर करना चाहिए। इनमें से किसी एक का ओवर कट सकता है। सीन एबॉट के ओवर मोस्टली टाइम कट जाते हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, तो इनके ओवर कर सकते हैं। पावर प्ले की बात करें, रिले मैरिडिथ और नेथन एलाइस आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगे। डेथ में एलाइस कंफर्म है, इनके साथ मार्कस स्टोइनिस के ज्यादातर चांसेस जो डेथ में बॉलिंग करने वाले, या फिर टीम सीन अबोट को डेथ में यूज कर सकते हैं। अब यहां से किस खिलाड़ी को लेकर चल सकते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले बात करें जे फ्रेजर मैकगुर्क, काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, हिटर्स हैं, जबरदस्त हिटर्स हैं। अभी आईपीएल में खेले थे तो काफी बड़ा बड़ा स्कोर्स कर रहे थे। रिसेंट फॉर्म तो ज्यादा अच्छी नहीं दिखाई दे रही, लेकिन काफी अच्छे खिलाड़ी हैं। फिलहाल आप चाहो तो टीम में रख सकते हो, अच्छे पिक रहने वाले हैं। ट्रेविस हेड सबसे बड़ा खिलाड़ी, सबसे ज्यादा चलने वाला खिलाड़ी, सबसे ज्यादा सिलेक्शन वाला खिलाड़ी, चाहे कैप्टनसी की बात करें, रिसेंट फॉर्म काफी अच्छी है। लास्ट के छह मैचों में पांच मैचों में इन्होंने फिफ्टी लगाई है, लास्ट मैच में फ्लॉप रही थी। सिलेक्शन आप देख सकते हो सतानवे परसेंट है, और भी बढ़ने के आसार हैं। रिकॉर्ड्स अड़तीस का है, हेड टू हेड अड़सठ का एवरेज है। तो एक दो टीम में ना आप ड्रॉप करके चलना। इस अगर आप तीन टीमें बना रहे हो, चार टीमें बना रहे हो, तो एक टीम में ट्रेविस हेड को ड्रॉप करके चलना, क्योंकि जिस खिलाड़ी का सबसे ज्यादा सिलेक्शन होता ना वो फ्लॉप हो जाता तो ग्रैंड लीग विन करने के ज्यादातर चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि हर एक टीम में आपको मिलेगा। सिलेक्शन की बात करें तो पैंतीस से चालीस परसेंट कैप्टनसी का भी सिलेक्शन है। स्मॉल लीग में कंफर्म लेकर चला, रिसेंट फॉर्म काफी अच्छी है तो कैप्टन वाइस कैप्टन का कंटेंडर तो रहने वाला, लेकिन जीएल में चाहो तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। अगर ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाना, ये आप रिस्क ले सकते हो। लेकिन फिलहाल मैं कम से कम चार या पांच टीमों में तो ट्रेविस हेड को ड्रॉप करूंगा, बाकी टीमों में मैं लेकर चलूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन मैं कुछ ही टीमों में बनाऊंगा, दो टीमों में या चार टीमों में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाऊंगा। स्मॉल लीग की टीम में भी मैं इनको लेकर चलूंगा, लेकिन शायद captain vice captain small league में भी मैं इनको नहीं बनाऊं, लेकिन टीम में जरूर ट्राई करके चलूंगा। फिर बात करते हैं मिचेल मार्श, काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, बॉलिंग शायद नहीं करने वाले, अगर कर जाते तो और अच्छा होगा। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ज्यादा अच्छी तो नहीं है, लेकिन बड़ा स्कोर कर सकते हैं। दो हज़ार तेईस में तैंतालीस का एवरेज है, हेड टू हेड खराब है, फिक्स खिलाड़ी है, ये कैप्टन के अच्छे कंटेंडर है। देखो मिचेल मार्श भी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, ट्रेविस हेड भी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, ट्रेविस हेड की रिसेंट फॉर्म काफी अच्छी है तो ट्रेविस हेड का कैप्टनसी का सिलेक्शन ज्यादा। मिचेल मार्श भी अच्छे पिक रहने वाले कैप्टनसी के, एक तो इनका सिलेक्शन काफी कम है।
तो इसीलिए ये यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन होने वाले हैं। ट्रेविस हेड का 42% सिलेक्शन है, 40% सिलेक्शन है, लेकिन मिचेल मार्श का 5 से 6% सिलेक्शन है, इसीलिए रिस्क लेना तो कैप्टनसी का मिचेल मार्श पर लिया जा सकता। इंग्लिश भी अच्छे पिक रहने वाले हैं क्योंकि इंग्लिश का सिलेक्शन 44% है और ये बड़ा स्कोर्स कर सकता है, इसीलिए मैं जोश इंग्लिश को ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ट्रंप कार्ड खिलाड़ी मानकर अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं। मार्कस स्टोइनिस फिक्स खिलाड़ी रहेंगे क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देने वाले हैं, तो इनको तो मैं टीम में रखूंगा ही रखूंगा। फिर बात करें दोस्तों कैमरून ग्रीन, यहां पर आकर पेच फंस रहा है कि इनको टीम में लिया जाए या नहीं लिया जाए, क्योंकि अगर हम सारे हाई सिलेक्शन को अपनी टीम में भर लेंगे, ले लेंगे, तो हम ग्रैंड लीग कभी नहीं विन कर पाएंगे। दूसरों से अलग चलेंगे, अलग टीम बनाएंगे, रिकॉर्ड्स के अगेंस्ट, लॉजिकल के अगेंस्ट, थोड़ा रिस्क के अगेंस्ट, तो विन करने के ज्यादातर चांसेस होने वाले हैं। फिलहाल ग्रीन दुनिया लेने वाली है, आप चाहो तो ले सकते हो। फिलहाल कैमरून ग्रीन की जगह पर मैं एक एक्स्ट्रा बॉलर्स लेकर चलूंगा क्योंकि कैमरून ग्रीन भी दो ओवर बॉलिंग करेंगे और बॉलर्स है जो प्रॉपर वो चार ओवर बॉलिंग करने वाला। और कैमरून ग्रीन की बैटिंग नहीं आती है क्योंकि वीक टीम है तो हो सकता है बैटिंग नहीं आए, तो ये फ्लॉप हो सकते हैं अगर विकेट्स नहीं मिलता। और जो प्रॉपर बॉलर्स है वो चार ओवर पूरे गेंदबाज करेगा तो उसको विकेट्स मिलेंगे ज्यादातर चांसेस है। फिलहाल मैं कैमरून ग्रीन और मार्कस स्टोइनिस दोनों ऑलराउंडर्स में से एक को लेकर चलूंगा। आप चाहो तो अपनी टीम में रखना चाह रहे हो तो आप दोनों को भी रख के चल सकते हो। फिर बात करते हैं टीम डेविड, बैटिंग ऑर्डर काफी नीचे आ गया तो ड्रॉप करके चल सकते हैं। सीन एबॉट शायद इनकी जगह पर मेरे हिसाब से बार्टलेट के खेलने के ज्यादातर चांसेस है। रिसेंट फॉर्म ज्यादा अच्छी नहीं है। टी ट्वेंटी में छह इनिंग्स में इक्कीस रन और पंद्रह विकेट्स भी लिए हुए हैं। विकेट टेकिंग नेचर्स के गेंदबाज हैं, खेलते हैं तो आप ट्राई कर सकते हो। फर्स्ट बॉलिंग के केस में वाइस कैप्टन के कंटेंडर ऑस्ट्रेलिया के सभी गेंदबाज रहने वाले हैं क्योंकि गेंदबाजों का सभी का सिलेक्शन कम है और कैप्टन वाइस कैप्टन तो सभी ट्रेविस हेड, मिचेल मार्श को ही बना रहे हैं, मार्कस स्टोइनिस को बना रहे हैं, कैमरून ग्रीन को बना रहे हैं। लेकिन बॉलर्स में अगर फर्स्ट बॉलिंग करी है टीम तब आप वाइस कैप्टन कर सक, कर सकते हो क्योंकि फर्स्ट बॉलिंग में स्टार्टिंग में विकेट्स मिल सकते हैं और डेथ में विकेट्स मिलने के ज्यादातर चांसेस रहते हैं। एडम जंपा अच्छे पिक रहेंगे, विकेट टेकिंग नेचर्स के गेंदबाज इनको मोस्टली टाइम विकेट्स मिलता है तो अच्छे पिक रहने वाले। रिले मैरिडिट दोस्तों देखो इनका सिलेक्शन कितना है, तीन परसेंट है, सभी लोग ड्रॉप कर रहे हैं और ये चार ओवर बॉलिंग करेंगे और दो विकेट ये निकाल सकते हैं। इसलिए एज ए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी मैं इनको अपनी टीम में ट्राई करके चलूंगा क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ऐसा खिलाड़ी जिसका लो सिलेक्शन है, पूरे ओवर बॉलिंग कर रहा, उसको हम अपनी टीम में रखकर चल सकते हैं। इतना रिस्क हम अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। नेथन एलिस रिसेंट फॉर्म अच्छी ही है, लास्ट के दो मैचों में विकेट नहीं, उससे पहले एक तीन सत्तर सत्तर परसेंट सिलेक्शन है, अच्छे खिलाड़ी रहेंगे, वाइस कैप्टन के कंटेंडर ये भी रहने वाले हैं, तो इनको भी मैं अपनी टीम में लेकर चलूंगा। अब बात करते हैं दोस्तों मेरी फाइनल टीम की। वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक करते हो, आपका प्यार मिलता है, आपका समर्थन मिलता है, आपके साथ प्रेडिक्शन करते हैं तो काफी अच्छा लगता है। तो दोस्तों विकेट कीपर में मनशे और जोश इंग्लिश को मैंने एज ए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी लिया हुआ। फिर यहां से मिचेल मार्श और ट्रेविस हेड को रखा हुआ है। फिर दोस्तों Berrington, McMullen as a trump card खिलाड़ी मैंने इनको भी रखा हुआ है। ऑलराउंडर मैंने एक ही लिया हुआ, मार्कस स्टोइनिस। बॉलर्स की बात करें तो जंपा, नेथन अलाइस, क्री को मैंने अपनी टीम में लिया हुआ, काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, लो सिलेक्शन है, तीन परसेंट सिलेक्शन है। और रिले मेरिडिथ का भी तीन ही परसेंट सिलेक्शन है। ये चार ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है। अब इनकी जगह पर आप एक दो चेंजेस करना चाहो तो कर सकते हो। आप चाहो तो जोश इंग्लिश की जगह पर जैक फ्रेजर मैकगर्क को ले सकते हो, जो काफी हीटर्स हैं, उनको आप अपनी टीम में ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग की टीम में तो ट्राई करिएगा ही करिएगा। उसके बाद बात करें आप मैकुमलेन की जगह पर आप चाहो तो लिस को ट्राई कर सकते हो स्कॉटलैंड की तरफ से, ये आप चेंजेस कर सकते हो मैकुमलेन की जगह पर लिस को, जो और अदर ऑप्शन है। आप चाहो तो रिले मेरिडिथ की जगह पर कैमरून ग्रीन को ले सकते हो, लेकिन कैमरून ग्रीन का सिलेक्शन ज्यादा और मेरिडिथ का सिलेक्शन कम है। दो विकेट्स एक विकेट्स भी मिल सकता है तो मेरिडिथ ज्यादा हमको अच्छी रैंक दिला सकते हैं, इसलिए मैंने मेरिडिथ को रखा हुआ है। तो ये चेंजेस आप जो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं दूसरी टीम बनाऊंगा तो सेकंड टीम में मैं इंग्लिश की जगह पर जैक फ्रेशर मैगुर को ले लूंगा। तीसरी टीम बनाऊंगा मैकुमलेन की जगह पर लिस को ले लूंगा। चौथी टीम बनाऊंगा रिले मेरिडिथ को की जगह पर मैं कैमरून ग्रीन को ले लूंगा। यानी कि इन चार ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी में से एक को ड्रॉप करते हुए हम ज्यादा अपनी टीम में बना सकते हैं। बाकी क्रिस होल खेलते हैं तो उनको मैं कंफर्म टीम में रखने वाला हूं स्कॉटलैंड की तरफ से। तो कुछ चेंजेस जो होंगे वो आपको टेलीग्राम पर मिलेंगे, इसलिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहीं पर दोस्तों अब कैप्टन किसको बनाना है, देखो कैप्टन बनाया मैंने मिचेल मार्श को, क्योंकि इनका सिलेक्शन कैप्टनसी का कम है और बड़े इनिंग्स खेल सकते हैं। बाकी आप चाहो तो कैप्टन ट्रेविस हेड को भी कर सकते हो, अच्छे ऑप्शन है, लेकिन ज्यादा सिलेक्शन है तो इसलिए मैं ट्रेविस हेड को थोड़ा इग्नोर कर रहा हूं कैप्टनसी के लिए। वहीं पर वाइस कैप्टन मार्कस स्टोइनिस काफी अच्छे पिक हो सकते हैं। ग्रैंड लीग की टीम में इंग्लिश को वाइस कैप्टन कर सकते हो। बाकी फिलहाल कैप्टन मेरा मिचेल मार्श रहने वाला। फाइनल जो वाइस कैप्टन रहेगा वो मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा, क्योंकि कुछ चेंजेस होते हैं या टॉस के हिसाब से वाइस कैप्टन में बॉलर्स में करूंगा या वाइस कैप्टन में स्कॉटलैंड की तरफ से करूंगा, जो भी चेंजेस होगा वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। और आज का जो गिववे का क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा मार्कस स्टोइनिस कितने रन बनाएंगे, कितने विकेट्स लेंगे, कितने फैंटेसी पॉइंट्स लेंगे। फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं, नमस्कार।